मैं नमिता गौड़, प्राध्यापक, राजकीय वरिष्ठ उपाध्याय, संस्कृत विद्यालय, जसवंतपुरा। कक्षा बारह, सामान्य विज्ञान, पाठ अट्ठारह, मुख्य पादप कुलों का वानस्पतिक वर्णन, भाग एक। कुल मालवेसी। मालवेसी कुल का स्वभाव। ये अधिकतर एक वर्षीय शाक जैसे साइडा, मालवा या फिर श्रुप जैसे गुड़हल और कभी-कभी वृक्ष स्वभाव के भी पाए जाते हैं। जड़, इन प्रकार के कुल की पादपों की जो जड़ होती है वो मूसला मूल होती है। मूसला मूल जड़ के अंदर एक मुख्य मूल होती है जिसमें से विभाजित होने के बाद द्वितीयक और तृतीयक मूलों का निर्माण होता है, जैसे द्विबीजपत्री पौधों में पाई जाती है। तना, इनका तना ठोस बेलनाकार रोमिल अर्थात इनके तने के ऊपर सूक्ष्म रोमनुमा संरचना पाई जाती है। पहले शाखीय और बाद में काष्ठीय, काष्ठीय अर्थात ये लकड़ी के रूप में रूपांतरित हो जाते हैं द्वितीय वृद्धि के बाद। पत्ती, पत्तियां इसमें एकांतर, एकांतर का अर्थ होता है कि शाखा के ऊपर जो पत्ती लगती है वह एक दाईं तरफ निकलती है तो दूसरी बाईं तरफ, इस रूप से ये एकांतर क्रम में पाई जाती है। सवृंत अर्थात इन पर डंडी पाई जाती है। सरल अनुपर्णी बहुशिरीय जालिकावृत शिराविन्यास अर्थात इनके शिराविन्यास में एक मुख्य शिरा होती है जिसमें से जालिका रूप में अन्य शिराएं निकली होती है, जैसे बरगद के पेड़ की पत्ती। पुष्पक्रम, इनमें पुष्पक्रम एकल कक्षस्थ पाया जाता है और ये प्राय ससीमाक्षी होता है। ससीमाक्षी का अर्थ ये होता है क्योंकि इसमें पुष्प सीधा तने के ऊपरी भाग पे लगता है, इसलिए इसकी वृद्धि रुक जाती है। इस विन्यास को ससीमाक्षी विन्यास कहते हैं। पुष्प, इनमें पुष्प सवृंत अर्थात डंडीयुक्त, सपत्री अर्थात इनके पुष्प में सपत्र पाए जाते हैं। पूर्ण अर्थात इसमें चारों भाग होते हैं, बाह्य दल, दल, पुंकेसर और जायांग। नियमित जायांगधर, जायांगधर का अर्थ होता है कि जायांग की स्थिति चारों चक्र में सबसे ऊपर होती है। पंचतई अर्थात पांच या पांच के गुणज में इसमें सभी पुष्प के भाग पाए जाते हैं। द्विलिंगी अर्थात पुष्प में पुंकेसर और जायांग अर्थात नर और मादा दोनों भाग उपस्थित होते हैं। त्रिज्या सम्मित अर्थात पुष्प को किसी भी भाग में किसी भी तल में काटने पर दो बराबर भागों में बंटता है। अनुबाह्य दल, ये तीन से सात होते हैं जो हरे रंग के होते हैं, ये स्वतंत्र होते हैं। बाह्य दल पुंज, बाह्य दल की संख्या पाँच होती है, ये संयुक्त दलीय होते हैं अर्थात ये आपस में जुड़े हुए होते हैं, साथ में ये कोर स्पर्शी होते हैं अर्थात इन बाह्य दल का एक दूसरे से अंतिम सिरा आपस में छूता हुआ होता है।
दलपुंज, दलों की संख्या पाँच होती है जो स्वतंत्र स्थिति में पाए जाते हैं। साथ में ये व्यावर्धित विन्यास में विन्यासित होते हैं। ये श्लेष्मी, रंगीन और आकर्षक होते हैं। पुमंग, पुंकेसर असंख्य पाए जाते हैं जो एक संगी अर्थात आपस में जुड़े हुए होते हैं। इनके अंदर एक कोष्ठीय परागकोश वृत्ताकार और जो पुतंतु होते हैं ये पृष्ठ लग्न होते हैं। पुंकेसर के अंदर ये इनकी अवस्था दललग्न होती है, अर्थात इनके पुतंतु दल से चिपके हुए होते हैं और सारे पुतंतु आपस में मिलकर के पुंकेसरी नाल का निर्माण करते हैं। जायांग, जायांग पंचअंडपी और युक्तांडपी होता है, अर्थात आपस में ये अंडप जुड़े हुए रहते हैं। वर्तिकाग्र स्वतंत्र, अतः जायांग अपूर्ण युक्तांडपी होता है। अंडाशय में कोष्ठों की संख्या अंडपों की संख्या के बराबर होती है। अंडाशय पंचकोष्ठीय अर्थात पांच कोष्ठ पाए जाते हैं। वर्तिका एवं अंडाशय पुंकेसरी नाल में बंद रहते हैं। बीजांडन्यास स्तंभीय या अक्षीय होता है, अर्थात इसमें बीज बीच में मध्य में लगे रहते हैं। फल कोष्ठ विदारक कैप्सूल कपास में या विदुर या गूदेदार सरस पाए जाते हैं। पुष्प सूत्र बी आर अर्थात सहपत्री, गोले में धन का निशान अर्थात त्रिज्या सम्मित, गोले के ऊपर तीर और नीचे धन का निशान अर्थात नर और मादा दोनों भाग उपस्थित। ई पी आई अनु बाह्य दल, जिनकी संख्या इसमें तीन से सात होती है, जो इस सूत्र में नहीं लिखी हुई है। बाह्य दलपुंज, इसकी संख्या, बाह्य दल की संख्या पाँच होती है और यहाँ ब्रैकेट है, इसका अर्थ ये है कि ये संयुक्त हैं। सी यानी कि दलपुंज, इनकी संख्या भी पाँच होती है, लेकिन ये स्वतंत्र होते हैं, इसलिए यहाँ पे ब्रैकेट नहीं है। ए पुमंग जो असंख्य है, इसलिए अल्फा बना हुआ है और क्योंकि यहाँ पे ब्रैकेट का निशान है अर्थात ये आपस में जुड़े हुए हैं। जी यानी कि जायांग जो संख्या में पाँच है और यहाँ पे ब्रैकेट ये दिखाता है कि युक्तांडपी अर्थात आपस में जुड़े हुए हैं। यहाँ पे इसके नीचे जो आधार में एक आड़ी रेखा है जो ये प्रदर्शित करती है कि जायांग की स्थिति चारों चक्र में सबसे ऊपर है, अर्थात यह जायांगधर है। उदाहरण हिबिकस रोजा साइनेंसिस। आर्थिक महत्व भोजन के रूप में भिंडी, तेल, कपास बीजों से और हिबिकस मास्टेटस के बीजों से इससे तेल प्राप्त होता है। रेशे सतही रेशों के रूप में बीजों की सतह से प्राप्त होते हैं ये, जिसे हिबिस्कस कैनाबिस से पटसन प्राप्त होता है जो कि रस्सी और बोरे बनाने में काम आता है, और बॉम्बे का सीबा की फलभित्ति से केपोक नामक रेशा बनता है। औषधियाँ, मालवा वर्सिलेटा की जड़ काली खांसी, यूरिना रेपेंडा की जड़ और छाल हाइड्रोफोबिया रोग जो कि कुत्ते के काटने पे होता है उसके रोग में लाभदायक है। इसी प्रकार मेलेक्रा कैपिटेटा की जड़ गठिया रोग व कमर दर्द के उपचार में काम आती है। सजावटी पादप चाइना रोज यानी गुड़हल के दल पत्रों से लाल बूट पॉलिश तैयार की जाती है। होलीहॉक की पत्तियों से नीला रंग प्राप्त किया जाता है। कॉटन रोज सुबह सफ़ेद और दिन के अंदर गुलाबी रंग के हो जाते हैं। इसी प्रकार पारस पीपल, मालवा सिल्वेस्ट्रिस, पेवोनिया ऑडोरेटा ये सभी सजावटी पादप हैं।